स्वागत है दोस्तों आपका अपने चैनल Edify Hub में। अभी तक हम लोगों ने मेमोरी के Interfacing के बारे में देखा था और आज के लेक्चर में हम IO Interfacing के बारे में देखेंगे। जैसे हम लोगों ने पहले बात कर रखा है कि Interfacing को हम लोग Microprocessor के Interfacing को हम लोग दो सेक्शन में तोड़ते हैं या दो सेक्शन में हम लोग क्लासीफाई करते हैं। पहला सेक्शन होता है Memory Interfacing और दूसरा सेक्शन होता है IO Interfacing. Memory Interfacing हम लोगों ने देखा था कि डिफरेंट फैक्टर्स जो इंप्लीमेंट करता है हमारे Memory Interfacing के लिए, या फिर ऐसे बात कर सकते हैं कि different control signals, address signals and data signals कैसे इंप्लीमेंट, कैसे यूज होते हैं, कैसे इंप्लीमेंट होते हैं मेमोरी को इंटरफेस करने के लिए। uh, और अब हम देखेंगे कि वही सिग्नल्स, वही कंट्रोल, वही एड्रेस कैसे हमारा मदद कर सकता है आईओ को इंटरफेस करने के लिए। तो सबसे पहले जरूरत यहाँ पर है कि हमें ये समझे कि आईओ होता क्या है, आईओ डिवाइसेस है क्या बेसिकली। तो उसके लिए सबसे बेस्ट एग्जांपल जो है, जो मुझे लगता है कि वो हम लोग हैं। क्यों? क्योंकि IO Interfacing कहता क्या है, अगर हम उसको लोग ये समझना चाहें तो IO Interfacing कहता है कि जब भी कोई कम्युनिकेशन या जब भी कोई डेटा का ट्रांसफर Microprocessor से होकर एक्सटीरियर वर्ल्ड को जाए या फिर एक्सटीरियर वर्ल्ड से कोई सिग्नल Microprocessor को जाए, तो ये जो सिस्टम है, ये जो इन्वायरमेंट है जहां पर हम कम्युनिकेशन को, जहां पे डेटा को हम लोग ट्रांसफर कर रहे हैं एक्सटीरियर वर्ल्ड से Microprocessor के पास या फिर Microprocessor से एक्सटीरियर वर्ल्ड के पास, तो ये जो कम्युनिकेशन चैनल है, ये जो एक इंटरफेस है, इसको हम लोग बोलते हैं IO Interfacing. तो मेन IO Interfacing में क्या हुआ, IO stands for input and output. तो बाहरी दुनिया से कोई सिग्नल को Microprocessor तक भेजना और Microprocessor के सिग्नल को बाहरी दुनिया तक भेजने का तरीके को हम लोग बोलते हैं IO Interfacing. और इसका बेस्ट एग्जांपल क्या हो सकता है, तो बेस्ट एग्जांपल इसका हो सकता है ह्यूमन। मैं ऐसा ह्यूमन क्यों कह रहा हूं, हम लोग कोई डिवाइस तो नहीं है, लेकिन आप नोटिस करोगे तो आपका ब्रेन जो है वो क्या है, आपका ब्रेन जो है वो एक Microprocessor है, बिल्कुल, जहां पे बहुत सारे सिग्नल्स हैं, बहुत सारे डिवाइसेस लगे हुए हैं, चिप्स लगे हुए हैं, और वो सब कुछ काम क्या करता है, तो डिकोड करने के लिए इंफॉर्मेशन को, इंफॉर्मेशन को एग्जीक्यूट करने के लिए एज पर द इंस्ट्रक्शन और आउटपुट देने के लिए। तो मेन Microprocessor का काम यही होता है।
लेकिन हम जब आईओ की बात कर रहे हैं तो एक्सटीरियर वर्ल्ड मेरे सामने आता है, बाहरी दुनिया। अब बाहरी दुनिया के सिग्नल को Microprocessor तक पहुंचाया जाता है तो हमारा वेन्स काम करता है, हमारे नर्वस सिस्टम है उनको सिग्नल्स को ट्रांसमिट करने के लिए। लेकिन सिग्नल आए कहाँ से? तो सिग्नल सिग्नल वो जो भी सिग्नल है वो बाहरी दुनिया के लिए है और हमारे पास डिफरेंट सेंसर्स हैं। सेंसर्स कहने का मतलब जो उस सिग्नल को ट्रैक करता है, वो सिग्नल को रिसीव करता है ताकि वो सिग्नल Microprocessor तक पहुंचा जा सके। तो हमारे जो डिफरेंट सेंसर्स हैं उसमें सबसे पहला आता है हमारा आई। आपका आई जो है, आई कैसा बिहेव करता है? आई बिहेव करता है आपका एज अ कैमरा की तरह या फिर एक डिस्टेंस सेंसर की तरह, जो बताता है दो लोगों के बीच की दूरी, या ऐसा बात कर सकते हैं जो बताता है बाहर की दुनिया के बारे में अपने सेंसर्स के थ्रू कि बाहर का दुनिया कैसा है, क्या वो शाम हो गया, क्या वो रात हो गया। तो उनके जो सेंसर्स हैं उसके अकॉर्डिंगली वो काम करता है। और हम लोग क्या कह सकते हैं जनरल लाइफ में कि हम लोग देख सकते हैं, लेकिन देखना हम लोग के टर्म में है और Microprocessor के टर्म में अगर अपने आप को हम लोग रिप्रेजेंट करें तो हम लोग बोल सकते हैं कि हमारे सेंसर्स जो हैं, विजुअल सेंसर्स जो हैं, वो हमको सिग्नल प्रोवाइड कर रहे हैं कि क्या शाम हो गया, क्या रात हो गया। इसी प्रकार से अगर हम कोई बाइक चला रहे हैं तो अगर स्पीड ब्रेकर आता है तो स्पीड ब्रेकर आते ही आपके सेंसर्स मतलब हमारे आंख क्या करता है, तुरंत सिग्नल भेजता है ब्रेन को कि भैया स्पीड ब्रेकर आ रहा है। जैसे ही इंस्ट्रक्शन डिकोड हुआ, एग्जीक्यूट हुआ, Microprocessor से एक दूसरा सिग्नल निकला और वो आपके हाथ को या पैर को सिग्नल भेजेगा कि भाई ब्रेक लगाओ। क्यों? क्योंकि स्पीड ब्रेकर के पहले हमारा गाड़ी की स्पीड कम हो जानी चाहिए। तो हम लोगों ने यहाँ पे क्या फील किया कि हमारे आई से जो सेंसर्स हैं, देखने वाले आईज, उन्होंने कुछ डिस्टेंस को सेंस किया, एक ऑब्जेक्ट को सेंस किया, उस ऑब्जेक्ट के बीच का डिस्टेंस को सेंस किया, ब्रेन के थ्रू अपना डेटा भेजा ब्रेन के ब्रेन के पास नर्वस सिस्टम के थ्रू, और फिर नर्वस सिस्टम वापस कोई कंट्रोल सिग्नल भेजता है आपके हाथ को या फिर आपके पैर को, डिपेंड करता है कि आप कौन सी गाड़ी चला रहे हो या साइकिल चला रहे हो, और उसके करस्पॉन्डिंगली आपने एक्शन लिया। तो अब आपका पूरा जो इंफॉर्मेशन एक्सचेंज था वो था एक्सटीरियर वर्ल्ड के साथ, आपका सिग्नल भी एक्सटीरियर वर्ल्ड में और आपका एक्शन भी एक्सटीरियर वर्ल्ड में, मतलब आप बाहरी की दुनिया में। और काम कौन किया? तो ब्रेन किया। देखा कौन? आंख। तो आंख हमारा हो गया एज अ इनपुट device इस समय, और आपके हाथ या पैर हो गए आपके आउटपुट डिवाइसेस, जो भी आपको ब्रेन ने सिग्नल भेजा। उसी प्रकार से हमारे कान, हमारे ऑडिबल सिग्नल्स, हमारे सुनने वाले सिग्नल्स सेंसर्स हो गए कि जो भी सुनने का सिग्नल्स आ रहा है, जो भी ऑडियो वेव्स आ रहे हैं, उन ऑडियो वेव्स को ऑडियो रेंज के अकॉर्डिंगली हमारा कान सुनता है, तो हमारा ऑडियो सेंसर्स हो गए कान, हमारे नोज स्मेल सेंसर्स, बोलने वाला सेंसर माउथ। तो डिफरेंट सेंसर्स हम लोग के पास लगा हुआ, हम लोग फिटेड हैं विथ डिफरेंट सेंसर्स। और इन्हीं सेंसर्स का क्या काम है कि बाहरी दुनिया के सिग्नल्स को Microprocessor तक भेजना, मतलब कि ब्रेन तक भेजना, और Microprocessor या ब्रेन जो सिग्नल्स को डिकोड करके एग्जीक्यूट करके कंट्रोल सिग्नल जनरेट कर रहा है, वो उस कंट्रोल सिग्नल को वापस आउटपुट डिवाइसेस तक भेजना ताकि एक्सटीरियर वर्ल्ड में उसका रिफ्लेक्स दिख सके। तो best example of IO devices is a human being where we are having input devices also and we are having output devices also. This is the perfect example in which we can understand the IO interfacing. अब हम बात करते हैं कि IO interfacing को हम लोग डिवाइड कैसे करते हैं। तो बेसिकली IO interfacing को हम लोग क्लासीफाई दो हिस्सों में करते हैं। पहला हिस्सा कहलाता है that is serial IO communication और दूसरा हिस्सा कहलाता है पैरेलल IO कम्युनिकेशन। तो दो तरह से हम लोग डिवाइड कर सकते हैं अपने IO Interfacing को। एक हो गया सीरियल कम्युनिकेशन, दूसरा हो गया पैरेलल कम्युनिकेशन। बहुत ज्यादा इसमें बारे में डिटेल नहीं करना क्योंकि सीरियल और पैरेलल हम लोगों ने अभी तक बहुत पढ़ रखा है, हमें पता है कि सीरियल काम कैसे करता है, पैरेलल काम कैसे करता है, लेकिन फिर भी विथ रिस्पेक्ट टू Microprocessor एक छोटा सा हम लोग बस इसको डिफाइन समझ लेते हैं या उसको हम समझ लेते हैं। सीरियल कम्युनिकेशन में जब भी बात करते हैं तो हम लोग यहाँ पर बिटवाइज की बात करते हैं कि एक बिट के बाद अगला बिट आएगा, ये होता है बिटवाइज सेक्शन कि बिट बाय बिट काम करेगा। और वहीं पर जब हम पैरेलल कम्युनिकेशन की बात करते हैं तो ये पूरा का पूरा एट बिट बात करता है, मतलब एक वर्ड की बात करता है या फिर जो भी उस Microprocessor का उस वर्ड लेंथ होगा। तो सीरियल कम्युनिकेशन और पैरेलल कम्युनिकेशन में डिफरेंसेस क्या है, ये बिटवाइज काम करता है one bit at a time, और ये काम करता है पैरेलल कम्युनिकेशन आठ बिट एक साथ, पूरा का पूरा आठ बिट आएगा, डिकोड होगा, एग्जीक्यूट होगा और आउटपुट देगा। वहीं पर serial communication bit by bit information लेगा, एग्जीक्यूट होगा, डिकोड होगा और वो सेंसर्स को सिग्नल भेजेगा। सीरियल कम्युनिकेशंस के लिए हम लोगों ने अपने 8085 के पिन डिस्क्रिप्शन में देख रखा था कि ऑलरेडी दो डेडिकेटेड पिन्स हमारे पास सीरियल कम्युनिकेशन के मिलते हैं वहां पर, और जो दो डेडिकेटेड सिग्नल्स थे, पिन्स थे वो थे एसआईडी और SOD. These pins are used for input devices and output devices in serial communication. मतलब कि सीरियल कम्युनिकेशन के दौरान दो डेडिकेटेड पिन्स हैं, एसआईडी और एसओडी, जो आपके Microprocessor साथ ऑलरेडी डेडिकेटेड है, इनबिल्ट किए हुए हैं, इसी के थ्रू सीरियल कम्युनिकेशन होता है। लेकिन जब पैरेलल कम्युनिकेशन की बात करते हैं, पैरेलल IO कम्युनिकेशन Interfacing की बात करते हैं, तो ऐसा कुछ डेडिकेटेड नहीं मिला हमें। हम लोग वहां पर अब मल्टीपल पिन्स को यूज करते हैं अपने ऑपरेशंस के लिए। ये तो बात थी सीरियल और पैरेलल कम्युनिकेशन का।
हमें जो पढ़ना है हम लोग मैक्सिमम पढ़ेंगे पैरेलल कम्युनिकेशन, पैरेलल Interfacing, क्योंकि सीरियल के लिए तो दो, दो डेडिकेटेड दिए हुए हैं, उसके बारे में बहुत ज्यादा चीज नहीं है। लेकिन सिग्नल्स हमारे जब काम करते हैं तो हमारा सिग्नल मैक्सिमम प्रोसेसर जो है पैरेलल कम्युनिकेशन पे काम करता है। बहुत सारे सिग्नल एक साथ आ रहे होते हैं, डिकोड हो रहे होते हैं, या आप रियल टाइम में भी आप देख सकते हो। आप अपने आप को फील कर लो और आपको समझ में आ जाएगा कि पैरेलल हम लोग कैसे पैरेलली कम्युनिकेट करते हैं, पैरेलली काम करते हैं। तो सिमिलरली क्योंकि हम लोग एक एग्जाम्पल है Microprocessor के पैरेलल Interfacing के लिए या IO Interfacing के लिए, तो ऑब्वियसली Microprocessor भी उसी तरह से ट्रीट करता होगा with various sensors and various IO devices. तो Microprocessor के पैरेलल Interfacing के दो सेक्शन में क्लासिफाई करते हैं। पहला होता है मेमोरी मैप्ड IO Interfacing और दूसरा होता है IO मैप्ड IO Interfacing. तो मेमोरी मैप्ड IO Interfacing जो है वो बेसिकली डील करता है, मेमोरी मैप्ड IO Interfacing जो है वो बेसिकली डील करता है किसमें, मेमोरी की तरह, मेमोरी वाइज जैसे मेमोरी काम किया था उसी प्रकार से मेमोरी मैप्ड आईओ भी काम करता है। जैसे मेमोरी में आपका 16 बिट का एड्रेस लाइन होता था और उसी 16 बिट के एड्रेस लाइन के अकॉर्डिंगली आपका मेमोरी जो है एड्रेस को डिकोड करता था और वहां के इंफॉर्मेशन को फेच करता था, फिर यहाँ वहां पे इंफॉर्मेशन जो था उसमें स्टोर करता था। तो इंफॉर्मेशन का फेचिंग या स्टोरिंग जो था वो 16 बिट के बेसिस पे होता था और टोटल जो वहां की साइज थी वो था आपका 64K का। कैसे? क्योंकि टू टू पावर सिक्सटीन जो है ये आपको 64K देता है। ये सोलह जो 64K है ये आपका मेमोरी स्पेस होता था, मेमोरी स्पेस। तो जनरली हम देखें तो मेमोरी मैप्ड आईओ जो है वो पूरा का पूरा आपका Memory Interfacing की तरह बिहेव करता है, या फिर ऐसा बोल सकते हैं कि Memory Interfacing उसका बेस है और उसी के ऊपर इंप्लीमेंटेड है IO interfacing with the help of memory mapped IO. और जहां हम बात कर रहे हैं आईओ मैप्ड आईओ की, मतलब IO Interfacing, इसका हम लोग दूसरा नाम जानते हैं PPI, प्रोग्रामेबल पेरिफेरल इंटरफेस। इसका दूसरा नाम क्या है? प्रोग्रामेबल पेरिफेरल इंटरफेस। इसको क्यों कहते हैं हम आगे देखेंगे, लेकिन PPI होता है पेरिफेरल इंटरफेस की हम लोग बात करते हैं। तो पेरिफेरल इंटरफेस जो है वो 8 बिट पे काम करता है, ना कि 16 बिट पे काम करता है। तो two to power eight total memory space कितना मिल गया इसको, 256 का। तो ये एक बेसिक डिफरेंस है, इसके बारे में डिटेल हम देखेंगे आगे, लेकिन एक ये बेसिक डिफरेंसेस है मेमोरी मैप्ड आईओ की और आईओ मैप्ड आईओ की। जहां मेमोरी मैप्ड आईओ पूरा का पूरा बिहेव करता है आपके किस पे, Memory Interfacing की तरह, वहीं पर आईओ मैप्ड आईओ जो है वो उनका वर्किंग जो है वो डिफरेंट है। और डिफरेंट कैसे है? क्योंकि वो 16 बिट पे काम करता था और ये 8 बिट पे काम करता है। इसका मतलब कि इस केस के लिए जो एड्रेस रेंज था वो आपका क्या था, A zero to A six fifteen. लेकिन इसके लिए क्या काम करेगा, इसके लिए हम लोग अगर एड्रेस और डेटा को एक साथ मान लें तो A D zero to A D seven ही इसके लिए काम करने के लिए सफिशिएंट है। तो अब आपके रेंज जो है वो घट चुके हैं, आपका वर्किंग जो है वो भी घट चुका है। तो IO Interfacing का मेन मकसद क्या है कि एक्सटीरियर वर्ल्ड से, बाहरी की दुनिया से सिग्नल्स को मेमोरी तक ले जाना और मेमोरी के जो, या सॉरी मेमोरी के मैं कह दिया, Microprocessor तक ले जाना, या फिर Microprocessor के जो सिग्नल्स हैं उसको बाहरी दुनिया तक ले जाना। This is the basic difference between interfacing of memory and interfacing of IO. अब हम बात करेंगे मेमोरी मैप्ड आईओ की। लगभग इसमें हम लोगों ने बात कर रखा है, जैसे आप जानते हैं, जैसे हम लोगों ने बात कर रखा है कि it is considered like a memory locations. तो जैसे Memory Interfacing की हम लोग बात करते थे तो ये Memory Interfacing के बेस पर ही काम करता है मेमोरी मैप्ड आईओ। इसके पास कितने रहते हैं, तो इसके पास टोटल 16 बिट असाइंड है और 16 बिट का ये काम करता है। इसीलिए इसके साथ जो मेमोरी स्पेस एसोसिएट होता है that is two to power sixteen, that is sixty four K का इसको मेमोरी स्पेस अलोकेटेड है। ये भी डेटा को, ये भी इंफॉर्मेशन को एक्सचेंज करता है from exterior world to the microprocessor और microprocessor to the exterior world. But कैसे काम करता है, तो जैसे आपका मेमोरी काम करता था। और इसके लिए जो हम लोग इंस्ट्रक्शंस यूज करते हैं that is L D A and another one is S T A. ये दोनों इंस्ट्रक्शन को अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये आप लोग मेमोरी में भी, Memory Interfacing में भी हम लोगों ने इसको यूज कर रखा है। रीजन क्या था, क्योंकि ये दोनों काम क्या कर रहा है, ये आपके एक्यूमुलेटर के कंटेंट को, ये आपके एक्यूमुलेटर कंटेंट को लोड कर रहा है, मतलब कि loading the content of address. अगर इसको ऐसे देखा जाए, ये कर क्या रहा था, ये आपके जो भी एड्रेस इसके साथ एसोसिएटेड था, मान लिया जाए कि अगर हमारा इंस्ट्रक्शन है L D A two zero five zero H, तो ये जो आपका एड्रेस है two zero five zero H memory location है, इस मेमोरी लोकेशन में जो डेटा था उस डेटा को कहाँ फीड कर रहा है, ये एक्यूमुलेटर में फीड कर रहा था। तो ये जो डेट, ये जो एड्रेस है, ये एड्रेस कितने बिट का है, ये एड्रेस 16 बिट का है, इसलिए हम लोग ने यहाँ पे बात की कि ये 16 बिट पे काम करता है। और दूसरी तरफ दूसरा जो इंस्ट्रक्शन हमारा है that is S T A, और इसके साथ भी अगर हमारा रहेगा 2051H, तो ये अब एक्यूमुलेटर का जो कंटेंट है वो कंटेंट कितने बिट का है? आठ बिट का है, ये सही बात है। लेकिन ये जो एड्रेस एसोसिएटेड है, ये एड्रेस कितने बिट का है? दैट इज 16 बिट। तो और इस 16 बिट के अंदर जो स्पेस है दैट इज ऑफ 8 बिट। तो उसने क्या किया कि एक्यूमुलेटर का जो कंटेंट है दैट इज ऑफ 8 बिट, उसको इसने इस मेमोरी लोकेशन के स्पेस में स्टोर कर दिया। तो बेसिकली आप देख सकते हो कि पूरा का पूरा IO Interfacing जो है वो Memory Interfacing की तरह ही बिहेव करता है, वो उसी की तरह काम करता है, इसीलिए इसका नाम दिया गया है मेमोरी मैप्ड आईओ। ये है interfacing with the exterior world. Signals बाहरी दुनिया से सिग्नल्स Microprocessor के पास ले आएगा या फिर Microprocessor सिग्नल बाहरी दुनिया को ले जाएगा, लेकिन ये बिहेव किस तरह कर रहा है, वो कर रहा है बिहेव Memory Interfacing की तरह, इसलिए इसका दिया गया नाम मेमोरी मैप्ड आईओ। और जो दूसरा इंस्ट्रक्शन है वो है आईओ मैप्ड आईओ। इसको हम लोग दूसरे नाम से हम लोग बोलते हैं PPI, that is programmable peripheral interface, या फिर पेरिफेरल इंटरफेस भी इसको हम लोग बोलते हैं, peripheral peripheral interface. Peripheral interface का मतलब, पेरिफेरल का मतलब, पेरिफेरल का मतलब बाहर से जो आपके एसेसरीज लगे हुए हैं, बाहरी की दुनिया में जो आपके डिवाइसेस लगे हुए हैं, उन डिवाइसेस को हम लोग बोलते हैं पेरिफेरल्स। इसको हम लोग दूसरे या जनरल वर्ड में हम लोग एसेसरीज के नाम से जानते हैं कि जो भी एसेसरीज जो है आपके सिस्टम के साथ लगा हुआ है, जो आपको इनपुट या आउटपुट देने में मदद करता है, they are the known as peripherals. और इसके एग्जांपल्स अगर देखोगे तो हमारे एग्जांपल्स बहुत सारे हैं, जैसे कि keyboard. अब keyboard एक इनपुट डिवाइस हो गया, मॉनिटर एक आउटपुट डिवाइस हो गया, प्रिंटर ये भी एक आउटपुट डिवाइस हो गया, और ये सब हैं क्या, ये सारे हैं पेरिफेरल। तो मेमोरी Microprocessor का इन सब के साथ जो कम्युनिकेशन स्टैब्लिशमेंट होगा, इन सब के साथ जो इंटरफेस होगा, उसको हम लोग बोलते हैं आईओ मैप्ड आईओ या फिर पेरिफेरल इंटरफेस। अब बेसिकली इनका काम कैसे होता है, जैसे हमने बोला था ये आठ बिट पे काम करता है, तो बेसिकली अब हर एक कम्युनिकेशन पैनल का या हर एक कम्युनिकेशन सिस्टम का या फिर हर एक इंटरफेस का एक पोर्ट नंबर एसोसिएटेड होता है कि किस पोर्ट के थ्रू वो कम्युनिकेशन या वो इंटरफेस होगा, और वो पोर्ट एड्रेस जो होता है they are of eight bit. Port number जो होता है इट इज ऑफ 8 बिट, और इनका जबकि क्योंकि ये 8 बिट का है तो इनका रेंज क्या होता है, जीरो जीरो से लेकर एफ एफ तक। तो अगर इन अगर ये 8 बिट के हैं पोर्ट एड्रेस, तो टोटल मेमोरी स्पेस जो आपका पेरिफेरल इंटरफेस यूज कर रहा है वो कितना होगा, two to power eight, that is of two fifty six. तो ये एक जनरल डिफरेंस है आईओ मैप्ड आईओ और मेमोरी मैप्ड आईओ के बीच में। वो 16 बिट यूज करता था, वो एज अ मेमोरी की तरह बिहेव करता था, लेकिन यहाँ पर हम लोग बात करते हैं और बात करते हैं किस चीज का, IO Interfacing का with the help of port numbers. और पोर्ट नंबर क्या है, वो कुछ नहीं, वो पोर्ट का वो एड्रेस है, वो पोर्ट का एक लोकेशन है, और क्योंकि वो एक पोर्ट का लोकेशन है, वो एक पिन का नंबर है, इसलिए उसको हम लोग आठ बिट के से हम लोग उसको डिनोट करते हैं। और उसका जो मैक्सिमम रेंज होगा वो होगा ज़ीरो, जो उसका मिनिमम रेंज होगा वो होगा ज़ीरो ज़ीरो, और जो उसका मैक्सिमम रेंज होगा वो होगा एफ एफ। रीजन क्योंकि वो एट बिट सपोर्ट करता है, एट बिट का होता है, इसलिए वो ज़ीरो ज़ीरो से लेकर एफ एफ तक उसकी मैक्सिमम रेंज हो सकती है। तो टोटल जो मेमोरी स्पेस वो यूटिलाइज करेगा that would be of 256। अब इनके जो इंस्ट्रक्शंस है, इनके जो इंप्लीमेंट करने के लिए जो इंस्ट्रक्शन यूज किए जाते हैं, they are the in and out instruction, in and out instruction. ये इन और आउट इंस्ट्रक्शंस क्या हैं अगर देखोगे तो बेसिकली इन इंस्ट्रक्शंस इनपुट के लिए काम करता है। In instruction followed by an port number, followed by a port number, और ये पोर्ट नंबर कितने का होगा, it would be of 8 bit. Similarly out instruction followed by a port number, followed by a port number, and ये भी क्या होगा, ये भी होगा आपका 8 बिट का। तो बेसिकली इन इंस्ट्रक्शन और आउट इंस्ट्रक्शन क्या करता है, इन इंस्ट्रक्शन आपके एक्सटीरियर वर्ल्ड के सिग्नल को Microprocessor तक लाता है और आउट इंस्ट्रक्शन जो है वो आपके Microprocessor के सिग्नल को एक्सटीरियर वर्ल्ड में ले आता है। तो ये दोनों इंस्ट्रक्शंस आपको मदद करते हैं इंटरफेस करने के लिए पेरिफेरल के साथ, चाहे वो keyboard हो, मॉनिटर हो या प्रिंटर हो या कुछ भी एसेसरीज आप अपने सिस्टम के साथ लगा रखे हो। तो ये बेसिकली ये इन और आउट इंस्ट्रक्शन जो है आपको मदद करते हैं IO Interfacing के लिए। तो हम लोगों ने देखा कि हमारे दो तरह का Interfacing होता है। पहला memory mapped memory mapped IO जो कि 16 बिट के रेंज पे काम करता है, 16 बिट की तरह काम करता है, 16 बिट के एड्रेस को यूज करता है। और वहीं दूसरा है आपका आईओ इंटरफेस आईओ या आईओ मैप्ड आईओ, इसको हम लोग पेरिफेरल इंटरफेस भी कहते हैं, और ये आपके 8 बिट के सिस्टम के साथ काम करता है, जहां पर आपके मेमोरी मैप्ड आईओ के लिए टोटल स्पेस जो होता है वो 64K का होता है। वहीं पर IO interface IO mapped IO के लिए जो टोटल स्पेस है वो दैट इज ऑफ 256। तो ये बेसिक डिफरेंसेस है IO Interfacing या peripheral interfacing and memory mapped IO interfacing का। अब हम बात करेंगे इन इंस्ट्रक्शंस के बेसिस पर, इन इंस्ट्रक्शन और आउट इंस्ट्रक्शन के बेसिस पर हमारा सिस्टम कैसा दिखता है, कैसा बिहेव करता है, उनके मशीन साइकिल कैसे होते हैं, और उसके बाद हम बात करेंगे कि आखिरकार ये Interfacing होता कैसे है। ये Interfacing मतलब कि ये कम्युनिकेशन स्टैब्लिश होता क्या है, कब हमारा सिस्टम ऑन होगा, कैसे पता चलेगा, क्योंकि अब हमारे पास 8 बिट ही है। अब 8 बिट है, 16 बिट तो है नहीं कि आपके पास एड्रेस बस का पूरा 16 रेंज जा रहा है, उसके हिसाब से आपका काम हो रहा है, फिर डेटा बस है। अब इसी 8 बिट को सब कुछ काम करना है, मतलब कि एड्रेस का भी काम करना है, इसको आपको डेटा का भी काम कर लेना है, इसको कंट्रोल सिग्नल भी प्रोवाइड कर देना, और सारा काम अब इसी 8 बिट के हवाले है। तो अब हम आगे जो देखेंगे वो बेसिकली इसी के एक्सटेंशन पार्ट के देखेंगे, इसी को और डिटेल वर्जन में देखेंगे कि ये काम करते कैसे हैं। तो जैसा हमने बात किया कि IO Interfacing में आपके बेसिकली इंस्ट्रक्शन, दो इंस्ट्रक्शन यूज होते हैं, out instruction and in instruction. तो पहला हम लोग यूज कर रहे हैं आउट इंस्ट्रक्शन, और आउट इंस्ट्रक्शन देखेंगे कि आउट इंस्ट्रक्शन हम लोग काम कैसे करता है। तो आउट इंस्ट्रक्शन का जो सिंटैक्स है that is out, that is an opcode, और ऑपरेंड क्या है आपका, that is an eight bit port address. ये आपका क्या है, आपका एक ऑपरेंड है। तो इसमें करता क्या है, तो अब देख सकते हो कि एक आउट हो गया, that is for opcode fetch. मुझे उम्मीद है कि आपको याद होगा हमारा मेमोरी मशीन साइकिल्स कैसे काम करता है। मशीन साइकिल्स हमारा वर्ड लेंथ पे डिपेंड करता है या वर्ड के हिसाब से। ये दो बाइट का इंस्ट्रक्शन है, जहां पर पहला byte is for opcode fetch and दूसरा बाइट इज फॉर आपका एट बिट का पोर्ट एड्रेस। ये हो गया आपका सेकेंड बाइट और ये हो गया आपका फर्स्ट बाइट। तो दो बाइट का इंस्ट्रक्शन है, हम लोग समझ सकते हैं इसको। Out is for opcode fetch और वही आपका ऑपरेंड हो गया, that is the address which is the second byte. ये काम क्या करता है कि जो भी एक्यूमुलेटर में आपका डेटा होगा उस डेटा को इस एट बिट के पोर्ट पर ट्रांसफर कर देता है। मतलब कि काम क्या किया ये कि एक्यूमुलेटर के कंटेंट को, एक्यूमुलेटर के कंटेंट को इसने ट्रांसफर किया, इसने ट्रांसफर किया और कहां ट्रांसफर किया, तो एट बिट के पोर्ट पर। तो अब हम उम्मीद है कि ये आउट इंस्ट्रक्शन आपको समझ में आया। आउट इंस्ट्रक्शन क्या काम किया, आउट इंस्ट्रक्शन जो है वो एक्यूमुलेटर के कंटेंट को ट्रांसफर करता है कहां, तो एट बिट के पोर्ट एड्रेस पर। जैसे हम लोग नीचे देख सकते हो कि नीचे हमारा एग्जाम्पल है कि we have used mnemonics out zero one over here. हमारे दो एड्रेसेस हैं, that is two zero five zero and two zero five one. अब समझ में आ रहा होगा कि two zero five zero is for the opcode fetch, पहला इंस्ट्रक्शन पहला बाइट, और दूसरा byte is for the operand that is an eight bit address. तो ये हो गया आपका D three is the D three is for the, this is the mnemonics machine code for out and zero one is the port address, this is the port address. अब इसको डिटेल में देखें कि मेमोरी में कैसा बिहेव कर रहा है। तो मेमोरी में कुछ ऐसा कंटेंट रहेगा, 2050 में D3 रहेगा और 2051 में 01 रहेगा। तो ये क्या कर रहा है कि आपके एक्यूमुलेटर के कंटेंट को, आपके एक्यूमुलेटर के कंटेंट को इसने ट्रांसफर कर दिया कहां पर, पोर्ट नंबर वन पर। पोर्ट नंबर वन पे इसने आउट इंस्ट्रक्शन ने के हेल्प से, आउट इंस्ट्रक्शन के हेल्प से हम लोगों ने एक्यूमुलेटर के कंटेंट को पोर्ट नंबर वन के कंटेंट के पास हम लोगों ने मूव कर दिया, क्योंकि अब वो जो आउटपुट एक्यूमुलेटर कंटेंट था वो कहाँ चला गया, वो चला गया पोर्ट नंबर वन पे। अगर यहाँ पे जीरो टू या जीरो थ्री रहता तो अकॉर्डिंगली वो आपके पास उस पोर्ट पर चला जाता है। और आपके पास टोटल मैक्सिमम रेंज क्या हो सकता है, एंड दैट द टोटल और मैक्सिमम रेंज है वो दैट इज जीरो जीरो से लेकर एफ एफ तक। ये आपके कोई भी आप यहाँ से आप रेंज उठा सकते हो और ये आर्बिट्री है, ये जरूरी नहीं कि हमने यहाँ पे जीरो वन लिया तो आप भी जीरो वन लो। आपका जो भी काम के हिसाब से जो भी पोर्ट एड्रेस हो सकता है उस पोर्ट एड्रेस के करस्पॉन्डिंगली आप लोग यहाँ से अपने रेंज को चूज कर सकते हैं और इस रेंज के अकॉर्डिंगली आपका इंस्ट्रक्शन काम करता है। अब हम देखते हैं कि इसका अगर मशीन साइकिल ड्रॉ किया जाए, जैसे हमें हमने बोला कि एक ऑपकोड फेच हो गया तो और दूसरा हमारा ऑपरेंड है that is a port address, तो अगर इसका मशीन साइकिल को देखेंगे तो हमें इस इंस्ट्रक्शन को ज्यादा अच्छे तरीके से समझने में मदद होगा। तो अभी के हिसाब से आपको क्या लगता है कि कितने मशीन साइकिल्स होंगे? तो ऑब्वियसली दो बाइट इंस्ट्रक्शन है तो हमारा तीन मशीन साइकिल तो मिनिमम है कि तीन मशीन साइकिल होने ही होने हैं। पहला होगा ऑपकोड फेच, दूसरा होगा मेमोरी रीड और तीसरा होगा आईओ राइट। अब यहाँ पर गेम हमारा बदलता है, दैट इज आईओ राइट। हम लोगों ने अभी तक जो भी देखा था that was of memory write, memory read, opcode fetch. अब हम यहाँ बात करेंगे आईओ राइट की। क्यों आईओ राइट? क्योंकि पहले मशीन साइकिल में ये काम करेगा ऑपकोड फेच करने का, दूसरा मशीन साइकिल में वो पोर्ट एड्रेस को रीड करे, किस पोर्ट एड्रेस पे उसको कनेक्ट करना है, किस पोर्ट एड्रेस पे उसे कम्युनिकेशन स्टैब्लिश करना है, और जो भी कंटेंट होगा आपके एक्यूमुलेटर को अब उसको वहां पर स्टोर करना है, मतलब लिखना है उस पोर्ट एड्रेस पर। वो पोर्ट एड्रेस क्या है? आईओ का है, मतलब एक्सटीरियर वर्ल्ड का है। तो वहां पे काम होगा हमारा आईओ इंटरफेस के लिए। तो ये हो गया आपका आउट इंस्ट्रक्शन का मशीन साइकिल डिस्क्रिप्शन। ये क्या हो गया हमारे पास? आउट इंस्ट्रक्शन का मशीन साइकिल। अब इस मशीन साइकिल को जैसे हम लोगों ने बात किया कि सबसे पहले क्या होगा, सबसे पहले होगा ऑपकोड फेच। और इस ऑपकोड फेच में क्या होगा, इस ऑपकोड फेच में जो ऑपकोड है दैट इज डी थ्री, और डी थ्री क्या है आपका, D three stands for out, याद है, D three stands for out. क्यों? क्योंकि अब ये सिंटेक्स है और ये सिंटेक्स को फेच किया गया कि करना क्या है। पहले साइकिल में ऑपकोड में क्या होता है कि करना क्या है, और दूसरे में होता है कि किस पे करवाना है, that is implementation, that is operand. तो ऑपकोड में उसने इंफॉर्मेशन को फेच किया कि करना क्या है, और उसके बाद उसने इस पे किस पे इंप्लीमेंट करना है, दैट इज जीरो वन। क्लियर? तो अब इसने ऑपकोड फेच और दूसरा मशीन साइकिल हो गया मेरा मेमोरी रीड, और मेमोरी रीड में क्या रीड किया गया, the port address, port address. और थर्ड में हमारा होगा आईओ राइट। जब ये दोनों इंफॉर्मेशन आ गए, पहला इंफॉर्मेशन की करना क्या है और दूसरा इंफॉर्मेशन की किस पे करना है, तो इस इंफॉर्मेशन को कंक्लूड किया गया है आपके थर्ड मशीन साइकिल में, दैट इज आईओ राइट। और उसमें क्या किया गया है कि जो आपका पोर्ट एड्रेस था दैट वाज जीरो वन, उस एड्रेस पे एक्यूमुलेटर के कंटेंट को राइट कर दिया गया है। अब इसके पूरे सिग्नल को अगर हम देखेंगे तो पूरा सिग्नल हम लोग ऐसे देख सकते हैं कि सबसे पहले आपका ALE यहाँ हाई हुआ और ALE यहाँ हाई होने का मतलब क्या हुआ कि इसने एड्रेस रीड किया, और ये एड्रेस क्या था आपका, इस पॉइंट पे एड्रेस था 2050, जो हम लोग यहाँ से कंक्लूड कर सकते हैं कि यहाँ पे एड्रेस डेटा बस से आपको इस समय ALE हाई करके इसने एड्रेस बस बना दिया आपके मल्टीप्लेक्स एड्रेस डेटा बस को, और एड्रेस बस तो आपको ऑलरेडी यहाँ पर 20 लेके चल रहा है। तो इन दोनों के कॉम्बिनेशन से आपको क्या मिल गया, फर्स्ट सेक्शन पे 2050। उसके बाद आपका मेमोरी जो है यहाँ पर है आईओ मेमोरी, वो यहाँ पर लो है। इसका मतलब इस सेक्शन पे ये काम किसकी तरह कर रहा है, मेमोरी की तरह। और ऑपरेशन क्या हो रहा है, फेच। तो हम लोग इसको बोल सकते हैं कि फेच ऑपरेशन चल रहा है। अब ये आईओएम जो है वो सेकंड मशीन साइकिल में जो यहाँ से स्टार्ट हो रहा है वो इसमें भी काम कर रहा है। सिमिलरली यहाँ पे एड्रेस इसने क्या डिकोड किया, 20 वहां से एंड 50 फ्रॉम हियर, तो यहाँ की एड्रेस हो गई 2051। इसमें इन्होंने क्या मेमोरी रीड किया, तो जो आपके इंस्ट्रक्शन में था, और इंस्ट्रक्शन क्या था आपका, इंस्ट्रक्शन था out zero one, where out was opcode fetch, opcode fetch, और दूसरा जो था that was a port number, और ये क्या था आपका, ऑपरेंड था, ऑपरेंड था। तो इसने दूसरे मशीन साइकिल में मेमोरी रीड किया, और मेमोरी रीड में क्या कंटेंट है, it is the address of the port number. अब यहाँ पे आप ध्यान दें, जैसे ही आपका मशीन साइकिल 3 स्टार्ट होता है इस पॉइंट पर, तो आपका आईओएम जो है अब यहाँ पर हाई हो गया, और हाई होते ही हमें क्या पता चल गया ये किसकी तरह बिहेव करेगा, ये आईओ की तरह बिहेव करेगा। सिमिलरली हम रीड सिग्नल की बात करें तो जब आपका ऑपकोड फेच हो रहा था तो आपका रीड सिग्नल क्या था, यहाँ पर लो था, मतलब रीड एक्टिव था, यहाँ पर, यहाँ पे रीड एक्टिव था। वहीं पे इस सिग्नल के समय भी आपका रीड एक्टिव था, लेकिन अब क्योंकि रीडिंग नहीं हो रहा है, यहाँ पे राइटिंग हो रहा है, तो ये हाई स्टेट में चला गया आपका, ये आपका हाई स्टेट में चला गया और ये ऑफ हो गया। लेकिन आपका राइट सिग्नल जो है वो सिर्फ एक्यूमुलेटर के कंटेंट को राइट करना है कहां पर, उस पोर्ट एड्रेस पर, तो इसलिए अब आपका राइट सिग्नल जो है यहाँ पर वो आपका लो हो गया, इसका मतलब एक्टिव हो गया। और इस राइट सिग्नल के हेल्प से यहां से आपके इस राइट सिग्नल के हेल्प से और यहाँ के आईओ सिग्नल के हेल्प से अगर दोनों को ऐड किया जाए तो हमको ये मिलता है that is IOW. IOW का मतलब इनपुट आउटपुट राइट। तो ये एक बेसिक मशीन साइकिल के मदद से आपको समझाया जा रहा है कि आपका आउट इंस्ट्रक्शन जो है वो काम कैसे कर रहा है। ये मशीन साइकिल ड्रॉ करने में मुझे नहीं लगता कि किसी को आप लोगों को दिक्कत होगी और ना ही समझने में दिक्कत होगी, क्योंकि ये चीज हम लोगों ने पहले अपने मशीन साइकिल के सेक्शन में हम लोग बहुत अच्छे तरीके से पढ़ रखा है। लेकिन फिर भी ये एक एक्सप्लेनेशन था ताकि आपको समझ में आ जाए कि चीजें चल कैसे रही हैं। अब जो सबसे बड़ी बात है वो हम लोगों ने अभी तक उस पर डिस्कस नहीं किया कि आपका पता कैसे चला कि किस सेक्शन पे किस टाइमिंग पे आपको इंस्ट्रक्शन को आउटपुट पोर्ट से राइट करना है या आउटपुट पोर्ट में राइट करना है, उसका एड्रेस कब मिला आपको। तो आप ध्यान दो इस पोजीशन पर, आप ध्यान दो इस पोजीशन पर कि आपका एएलई जो है तीसरी बार हाई हो रहा है यहां पर, जब आपका address data bus port, port आपका है, आपको ध्यान होना चाहिए कि आपका पोर्ट है और पोर्ट का एड्रेस क्या है 8 बिट का, और ये एएलई हाई होते ही आपके पास एड्रेस बस में पोर्ट एड्रेस 01 लोड होता है। इसका मतलब कि ये जो ये जो थर्ड साइकिल का स्टार्टिंग है ये आपको इनेबल करवा रहा है, ये आपको बता रहा है कि अब आपको पोर्ट पे काम करना है और पोर्ट का एड्रेस कहाँ रखा हुआ है, तो पोर्ट का एड्रेस आपको मशीन साइकिल के थर्ड में रखा हुआ है, मशीन साइकिल के थर्ड में रखा हुआ है, that is port address 01। और वो एड्रेस कहाँ से फेच हो पाया, तो जब एएलई हाई हुआ यहाँ पर, जब एएलई यहाँ पे इनेबल हुआ तो जाके उस पोर्ट एड्रेस जो यहाँ पे था उसको हम लोगों ने यहाँ पर हाई करके रीड किया है। तो इसी समय आपको पता चलता, मतलब मशीन साइकिल 3 के समय जब एएलई हाई होता है तब हमें पता चलता है कि हमें किस पोर्ट पर किस अपने एड्रेस को, सॉरी अपने किस पोर्ट पर अपने किस कंटेंट को हमें वहां पर स्टोर करना है, और उस स्टोर करने के लिए आपको मदद करता है ये आईओएम और ये कंट्रोल सिग्नल राइट, जो दोनों को मिलाकर हम लोग का थर्ड सिग्नल आता है आईओ राइट। क्यों? क्योंकि यहाँ पे आप नोटिस कर सकते हो कि यहाँ पे आपका आईओ हाई हो गया और यहाँ पे आपका सिग्नल राइट लो हो गया, और इन दोनों के कॉम्बिनेशन के थ्रू हम लोगों को अपना फाइनल कॉम्बिनेशन मिलता है, दैट इज आईओ राइट का। ठीक है, बेसिक था मशीन साइकिल के रिस्पेक्ट में हम लोग समझना चाहें कि मशीन साइकिल के रिस्पेक्ट में हमारा ये कैसे इंस्ट्रक्शन काम कर रहा है, कैसे ये एग्जीक्यूट कर रहा है। तो ये एक बेसिक है। अब इस मशीन साइकिल को अगर हम लोग डिटेल में, या फिर अगर आपको आपसे जनरली पूछा जाए कि आउट इंस्ट्रक्शन में कितने मशीन साइकिल होते हैं, तो आप लोग आराम से बोल सकते हो कि it is 3 machine cycle, जिसमें पहला मशीन साइकिल होगा ऑपकोड फेच का, दूसरा मशीन साइकिल होगा मेमोरी रीड का, लेकिन तीसरा मशीन साइकिल क्या होगा, वो होगा आईओ राइट का। तो ये बेसिक है। अब हम इसके ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन या फिर हम इसके सर्किट डायग्राम की बात करें, ब्लॉक डायग्राम की बात करें, तो ब्लॉक डायग्राम कैसे दिखता है, आइए हम लोग वो देखते हैं।
तो अभी के लिए ब्लॉक डायग्राम से पहले अभी के लिए हम लोग आज का लेक्चर को यहीं अभी हम सोचेंगे कि थोड़ा सा इसको ब्रेक दिया जाए। देखिए आप इसको एक बार फिर से आप एक बार देख लो और नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग जो बात करेंगे that would be device selection and data transfer. और यहाँ से हम ब्लॉक वाइज में हम लोग काम करेंगे, हम लोग उसके ब्लॉक व्यू को देखेंगे, हम लोग उसके सर्किट डायग्राम को देखेंगे, हम लोग उसके लॉजिकल डायग्राम को देखेंगे और उस पर कैसे वो इंप्लीमेंट हो रहा है हमारा मशीन साइकिल के बेस पर या फिर हमारे इंस्ट्रक्शन के बेस पर, हम लोग उसको जानेंगे ज्यादा। तो अभी के लिए बस आप इसको एज अ अपना प्रीकैप रखो ताकि इस प्रीकैप के थ्रू आप आने वाले लेक्चर को ज्यादा अच्छे तरीके से समझ सको। That is device selection and data transfer of IO devices. हम IO Interfacing करते कैसे हैं वो हमारा मूल अभी बचा हुआ है, वो इंस्ट्रक्शन था, उसके बेसिक के पैरामीटर्स हैं, लेकिन उसमें इंप्लीमेंटेशन होता कैसे है, उनके लॉजिक कैसे लगते हैं, उन सब चीजों को हम लोग अभी अपने नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे, जिसका बेस आज का लेक्चर है। तो आज का लेक्चर बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये समझने के लिए कि आपका Microprocessor काम कैसे करता है IO डिवाइसेस के साथ, आ, उसके इंस्ट्रक्शंस क्या क्या होते हैं, उसके मशीन साइकिल में इंप्लीमेंटेशन कैसा होता है, ताकि आप इन सबको याद रखते हुए, ध्यान में रखते हुए आप इसके लॉजिक डायग्राम को ज्यादा अच्छे तरीके से समझ सक, समझ सकें और उसको इंप्लीमेंट कर सकें। तो तब तक के लिए thank you for watching my video, stay tuned for more updates, stay at home and stay safe. Thank you so much.